निफ्टी को और बैंक निफ्टी को टेकनिकल एनीलेशस करने वाल आ ह। तो हम आचके हमारे Angel One के web patch के उपर और ये वीडियो हमारे education के purpose है और हमारे knowledge के purpose होने वाला है और Angel One के web patch पे आने के साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको search box दिखेगा तो आप यहाँ से nifty bank nifty किसे stock को भी search कर सकते हैं अब इन इफ्टी हमारे watch list में added है और यहाँ पर निफ्टी का जो चार्ट है वो open है तो आप यहाँ से क्या कर सकते हैं अपना जो भी time frame है वो बदल सकते हैं candle बदल सकते हैं और यहाँ से जो भी indicator लगाने है वो लगा सकते हैं तो time frame और candle तो सही है indicator लगा लेते हैं तो हमारा इंडिकेटर है वो है bollinger band का तो देखे हमें second number पर देखने को मिल रहा है इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो यह लग चुका है ठीक है अब यहां से कुछ important tools का उप्योग करेंगे जैसे कि हम एक horizontal line का उप्योग करेंगे तो यहां से हम एक support दिखाएगा तो यह support है दोस्तो 20,000 का level आप देख सकते हैं कितना यहां पर support लिया है दोस्तो इस level पर निफ्टी ने ठीक है उसके साथ यह आप देखिए उन नीचे आया उपर गया नीचे आया फिर उपर गया फिर नीचे आया के फिर बहुत शान्दा तरीके से उपर गया मतलब एक W pattern बनते हमें देखने को म लेना हमें एक एक्टिव होते देखने को मिल सकता है और अगर इसी के ऊपर रहता है दोस्तो निफ्टी यह मान के चले 20175 के या 20200 के तो comfort जो नमें हमें देखने को मिल सकता है ठीक है तो हमने यह निफ्टी को analysis कर लिया अब इसी प्रकार से यहां से bank nifty को भी search कर लेते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं फर्स्ट नमबर पर आज चुका है अब इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो यह watch list में हो चुका है और निफ्टी में भी दोस्तो हमें एक horizontal line लगाना चाहेंगे bank nifty में तो यहां पर हम लगा देते हैं तो यह level हमें देखने को मिल रहा है दोस्त तो यह जो important rejection level था इसको भी easily way में दोस्तों क्या किया है bank nifty ने cross कर दिया है आप देख सकते हैं मतलब अब एक अच्छे खासे comfort zone में दोस्तों हमें bank nifty भी जाते देखने को मिल रहा है ठीक है तो nifty और bank nifty दोनों को हमने analysis कर लिया है ठीक है और यह analysis खाली education के purpose से किया है सब्सक्रान लिजे हमें 5 lot buy करना है तो आप देख सकते हैं दोस्तों यह 5 lot इस price से ठीक है कितने क्या रहे हैं पता चल रहा है साथी में दोस्तों place brighter पे click करेंगे order हमारा submit हो जाएगा और हमारा जो profit and loss है यहां उपर हमें portfolio पे देखने को मिलेगा बहुत easy है दोस्तों angel one के web page को यूज करना उसके साथ यह अगर आप angel one का mobile application यूज करें तो वहाँ पर भी आप लोगों के लिए बहुत श्यांदर feature लेकर आया है angel one है जैसे कि आप दोस्तों left hand side पे देखेगा आपको मारा जो mobile screen है वो देखने को मिल जाएगा यहां पर दोस्तों हमने हमारा angel one का जो mobile application उसको उपन के है थोड़ा सा उपर करेंगे तो यहां पर हमें एक option देखने को मिल जाएगा जिसका नाम है इंस्टार्टिट इस पर हम दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे एक page उपन हुआ इस page पर हमें सारी सुवीदा देखने को मिलने वाली है जैसे को देख सकते है nifty bank nifty profit loss य आपको यहां पर पता चल रही है उसके साथ ही यह blue color का plus का icon देखना को मिल रहा है उस पर जैसे क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप लोगों के सामने search box आ जागा तो आप वहाँ से किसी भी stocks को nifty bank nifty को search कर सकते हैं खिर nifty अभी यहां पर उसका chart open है ठीक है यहां से chart analysis करने के स तो कितने lot लेने तो मान लीजे 5 lot लेने ठीक है तो आप देख सकते हैं यह जो 5 lot है इस price से कितने क्या रहे यह nifty के call की बात हो रही है बाए पर क्लिक करेंगे उसके साथ यह आप देख सकते हैं confirm का रहा है confirm हम दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे हमारा जो order वहां पर submit हो जाएग जो तेंक्यो दोस्तों